दूरसंचार नियमक ट्राइने थौक वानी जीक मेसेज के मानकों का पालन नहीं करने वाली 40 कमपणियों की सुची जारी की है इसमें ASBI, HDFC बैंक और ICICI सहित कई बैंक शामिल है ट्राइने कहा, बार-बार याद दिलाने के बावजूद ये कमपणियां थौक संदेशों का पालन नहीं कर रहीं अगर 31 मार्च 2021 तक सभी कमपणियां दूरसंचार नियमों का पूरी तरह पालन नहीं करती हैं तो एक अप्रेल से उन्हें अपनी ग्राहकों के साथ संपर्प में मुश्किल आ सकती है S.A.S. Hyundai लकनओ को मिला 3 अवॉर्ड Hyundai Motors India Limited Annual National Digital Dealer Conference 2021 की ओर से S.A.S. Hyundai लकनओ के MD गुंजित कालरा को 2020 के लिए Best Institutional, S.A.S. Best Workshop Referral और Best in Order Retail Volume से सम्मानित किया गया इस मौके पर S.A.S. Hyundai के Managing Director ने सभी ग्राहकों और S.A.S. परिवार का आभार व्यक्त करते हुए भविश्य में भी अपनी ग्राहकों को इसी प्रकार की सिवाएं देने का वादा किया जम्मू कश्मीर की पूर्व मुख्यमंत्री और People's Democratic Party की सुप्रीमो महगुबा मुफ्ती के आतखवादियों से संबन्ध है आतनकियों को धन उपलब्द करवाने के मामले की जांच कर रही राष्ट्रिय जांच एजेंसी ने इस बारे में बड़ा खुलासा किया और कहा है कि गिरफता रातन की नवीद बाबू को महगुबा जानती थी वो इससे फोन पर बात भी कर चुकी है एक बार फिर कोरोना के नए मामलों में बड़ोतरी दर्च की गई है पिछले 24 गंटों में कोरोना के 62,000 से जयादा नए मामले सामने आए हैं जोकी पिछले 170 दिनों में सबसे ज्यादा है 24 गंटों में कोरोना के चलते 291 मौते मुई अब बिहार पर मंदराया कोरोना का संकत 10 मार्च को बिहार में 90 कोरोना के मामले मिले थे यह सिलसला अंवरत बढ़ता जा रहा है 20 मार्च को 88, 21 को 126, 22 को 90, 23 को 111, 24 को 170 और 258 संक्रमित केस मिले भारत के पूरबोटन सचिन तेंदूलकर को कोरोना हो गया है मास्टर ब्लास्टर ने इसकी जानकारी सोशल मीडिया के जरियोगी कोरोना पॉजिटिव पाए जाने के बाद सचिन के कहा कि उन्होंने खुप को होम क्वांटीन कर लिया है देश में कोरोना की दूसरी लहर ने कहर बरपाना शुरू कर दिया है ऐसे में केंद्रो और राजे सरकार हाई अलर्ट पर हैं और यूटी में सभी जिला प्रशासन साफधानी बरतने के लिए तयार हैं सूत्रों के हवाले से खबर मिली है कि कोरोना वाइरस के बढ़ते मामलों को दीखते वे उत्तर प्रदेश में नाइट कर्फिय लगने वाला है सीमर अधिकारियों ने लिया फैसला एक अप्रेल के बाद से राज्यमिंग नाइट कर्फिय के नियम लागू बो जाएंगे उत्तर प्रदेश में कोरोना संक्रमन तेजी से बढ़ता दिख रहा है ब्रज क्षेत्र में कोरोना के नए स्ट्रेन की दस्तक आगरा से साथ कोरोना पॉजिटिव मरीजों के सेंपल के जियमिंग लखनव जाच के लिए ब्यजे गए थे इनमें से तीन में अफ्रीकी कोरोना स्ट्रेन पाया गया है इसके अलावा मतुरा जनपत से बीजे गए सेंपल में बरसाना निवासी व्यक्ति को कोरोना के अफ्रीकी स्ट्रेंग की पुष्टी हुई है ब्रज में पहली बार को चार मरीज कोरोना के अफ्रीकी स्ट्रेंग से पीड़ पाए गए है कोरोना के किसी भी वेरियंट से बचने के लिए पहले जैसी सतर्कता वा जागरुकता जरूरी है घर से कहीं भी बाहर जाने पर मास्क लगाएं वा शारीरिक दूरी का पालन करें हाथों को सेनिटाइज करें जनको मौका मिल रहा है वह वैक्सी नवश्य लगवाएं लखनव में कोविट संक्रमन गती पकरता नजर आ रहा है बीते 24 घंटे में लखनव में कोरोना के 347 नए मामले सामने आए हैं इसके साथ ही शहर में एक्टिव केस का आंकड़ा 1032 पहुँच गया है राज्य में लखनव एसा शहर है जहां कोविट के सबसे ज़्यादा मामले सामने आ रहे हैं